लोकसब चुनाव दोहजर चुबीस के पांचवे चरण का मतदान पूरा होने जा रहा है इस मतदान के पूरे होने पर अब तमाम तरह के कयास बाजियां शुरू हो चुकी है कि आखिर बाजी मारेगा कौन क्योंकि अगर देखा जाए तो करीबन करीबन असी प्रतीशत जो चुनाव में मतदान की प्रक्रिया है वो पूरी हो चुकी है यानि पांचवे चरण का मतदान पूरा होने के साथ साथ ही करीब असी प्रतीशत मतदान पूरा हो गया है अब देखा जाए तो इस बात के कहीं न कहीं कयास लगाने शुरू हो जाएंगे आने वाले समय में कि आखिर इस बार भारत में इस बार देश में किसकी सरकार आएगी क्या भारते जनता पार्टी वापसी करते दिखाई देगी या फिर इस बार इंडी अलाइंस इंडी गड़ बंधन बाजी मारता दिखाई देगा अब इसी बीच कही ना कही देखें तो तमाम नेताओं की चुनावी रैलियां चुनावी जनसभाय अपने चरम पर हैं तमाम नेता अभी भी जनता के बीच जा रहे हैं उन तमाम शेत्रों में उन तमाम जगाओं में जाकर चुनावी जनसभाय कर रहे हैं जनता को लुभाने क के तमाम तरह के प्रयास कर रहे हैं और इसी बीच एक विडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वारल हो रहा है विडियो है नितीश कुमार का जिहां एंडिये गड़ बंदन के प्रमुक चहरे नितीश कुमार विहार राजनीती के प्रमुक चहरे नितीश कुमार ने वाल्मी की नगर में एक cnavipi ja life के दोनाада科ora ने k formal के दिखने को मिला जी हां चुनावी सभा में हर घर शौचाले की बात कहकर नितीश कुमार बुरी तरहां फस्द है जब नितीश कुमार ने जनता के सामने कहा कि हमने हालही के समय में जब पिछले चुनाव में तमाम वादे किये थे तो हमने ये भी कहा था कि हम हर घर शौचाली की जो सुविधा है वो सब को देंगे लेकिन जनता नितीश कुमार की इस बात पर ऐसे आग बबूला ओटी और बोली कि हर घर में शौचाली पहुचा दिया तो ग्रामीर बोले नहीं पहुचा नहीं पहुचा मुख्यमंत्री जी को उसके बात सफाई देनी पड़ी जिया अपने इस बयान में अपने इस विडियो में नितीश कुमार ने जब जनता का आकरोश देखने को मिला तो नितीश कुमार ने बकायदा अपने इस बयान में सफाई पेश की नितीश कुमार ने क्य कहां कहीं भी दिक्कत है कोई पूछ लो कहां पर कोई दिक्कत उसको तुरण ठीक किया जाएगा उसब में कोई बात नहीं उसब की चिंता आप मत करिये तो हम लोगों ने तो कर दिया हर घर बिजली हर घर नल का जल हर गर सवचाल है यह मैक्सिमम जो कुछ भी है उसका भी काम करवा रहे हैं और उसके बाद क्या किया हम लोगों ने सरकारी नौकरी में कितना दिया को लोग कोई नौकरी देता था जी 2005 से 2020 के बीच में हम लोगों ने आठ लाक लोगों को नौकरी दी और लाकों लोगों को रुजगार दिया है जब 2020 में हम और भाजपा के लोग साथ एक बार तैकिया